नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल हेल्ट प्लस में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे काली मिर्च के बारे में काली मिर्च के क्या है फायदे और क्या है नुकसान इसके बारे में हम बात करेंगे काली मिर्च का वैज्ञानिक नाम Piper Nigram है काली मिर्च का पोदा दक्सिन भारत में पाया जाता है आइरवेधी गरंतों में इसका वर्णन और उपयोग प्राचीन काल से ही चला आ रहा है काली मिर्च खाने से सर्दी में होने वाली बिमारिया जैसे खासी युखाम में रहत मिलती है इतना ही नई काली मिर्च से बाल जड़ना भी कम हो जाते हैं आईए जानते हैं काली मिर्च हमारी बिमारी में कैसे रहत दिलाती है काली मिर्च में पैपरीन नमक तत्व पाय जाता है उसमें एंटी डिप्रेसेंट गुण होते हैं काली मिर्च वाइटमन ए, वाइटमन सी, फ्लोवनोईड और एंटी ओक्सिटेंट से भरपूर होती है जो कहीं तरह के कैंसर सेल से लड़ने में मदद करते हैं साथ ही इसमें आयरन, पोटेसियम, मैगनीशियम, मैगनीज, जिंक, क्रोमियम और अन्य पोसक्तत पाय जाते हैं आयुरुवेद में काली मिर्च को उस्दी के रूप में इस्तमाल किया जाता है काली मिर्च के पावडर को गुड में मिलाकर खाने से सर्दी, जुकाम, वे नजले में आराम मिलता है काली मिर्च लोगों की टेंसन और टेप्रेशन को दूर करने में मदद करती है काली मिर्च का सेवन दांतों से जुड़ी समस्चाओं से राहत देता है अगर सुबह खाली पेट गुंगुने पानी के साथ काली मिर्च का सेवन किया जाए तो ये हमारे सरीर को बहुत सारे फायदे पहुचा सकती है आयूरवेद में बताया गया है कि सुबह गर्म पानी के साथ काली मिर्च का सेवन करने से सरीर की रोग परती रोदक चमता बढ़ती है इससे सरीर स्वस्त बना रहता है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो कर ले और वीडियो के अंतक हमारे साथ बने रहे काली मिर्च क्या है? जगह के हिसाब से काली मिर्च के अलग-अलग नाम है तेलगु में से नाला मिर्यालू, तमिल में करू मिलाकू, वे कन्नड में कारे मंसू कहा जाता है काली मिर्च एक फूल वाली बेल है जिसके फल के लिए इसकी खेती की जाती है जब इस बेल का फल सूख जाता है तो इसे मसाले के तोर पर इस्तमाल किया जाता है इसी मसाले को काली मिर्च कहा जाता है इसे पेपर कॉन भी कहते हैं तो चलिए दोस्तों आप बात करते हैं काली मिर्च के फायदे के बारे में काली मिर्च के फायदे पाचन सक्ति में सुधार काली मिर्च पाचन रस और एंजाइम को तेजित करती है जो हमारी पाचन सक्ति को बढ़ाते है जब आप खाने के साथ काली मिर्च का सेवन करते हैं तो इसका असर पाचन सक्ति पर ज्यादा पड़ता है research में सावीद हो चुका है कि काली मिर्च pancreatic enzyme पर साकारात्म कसर डालती है जिससे पूरी पाचन परकिरिया बहतर तरीके से काम करती है सरदी खासी में आराम सरदी खासी में काली मिर्च का सेवन प्राचीन काल से ही किया जा रहा है इसमें antibacterial गुण होते हैं जो आपको सर्दी खासी से रहत दिलाने में मदद करते हैं अगर आप सहद में थोड़ी सी काली मिर्च का पावडर मिलाकर सेवन करते हैं तो आपको सर्दी खासी से रहत मिल सकती है infection से बचाए काली मिर्च में एंटि बैक्टिरियल कुण होते हैं जो हमें वाइरल और बैक्टिरियल इंफेक्शन से बचाते हैं एक अध्यन के अनुसार काली मिर्च में मौझूद लार्वी साइडल परभाव मच्छरों से होने वाले संकर्मन को पैलने से रोकने में मदद करता है कैंसर से बचाए सोद से पता चला है काली मिर्च में मौझूद पैपरीन कहीं तरह के कैंसर से लड़ने में मदद करता है पैपरीन आपके आथों में सेलेनियम, करक्यूमिन, बेटा कैरोटीन और वाइटमन बी जैसे कहीं पोसक्तत्वों के अवशोशन को बढ़ाता है पेट के कीडों से चुटकारा मिलता है, इसके अलावा काली मिर्च के साथ किस्मिस खाने से भी पेट के कीडों की समयस्या से चुटकारा मिलता है मुह में संकर्मन से बचाए काली मिर्च का सीवन आपके मुह के स्वास्ते के लिए भी फायदे मन्द है इसमें एंटी बैक्टिरियल गुण होते हैं जो मुग को संकर्मन से बचाते हैं इसके अलावा इसमें एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण होते हैं जो मसूडों की सूजन से रहत दिलाते हैं अगर आपको मसूडों में सूजन है तो काली मिर्च के पाउडर में थोड़ा सा नमक पानी मिलाए और इस पेस्ट से धीरे-धीरे मसूडों की मालिस करें इसके अलावा अगर आपके दांतों में दर्ध है लोंग के तेल में काली मिर्च पाउडर मिलाकर दांतों पे मालिस करने से रहत मिलती है काली मिर्च वजन कम करने में भी मदद करती है काली मिर्च में phytonutriates होते हैं जो fat cell को तोड़ने का काम करते हैं इसके अलावा यह metabolism को भी दुरूस्त करते हैं गेस की समस्या से राहत काली मिर्च में carminative गुन होते हैं जो गेस की समस्या से राहत दिलाते हैं ये पेट फूलना और पेट के दर्द में भी कारगर होती है, गैस जैसी समस्या होने पर आप अपने खाने में काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं, अगर पेट में गैस या फिर ऐसीडिटी हो रही है तो नीमू के रसमें काला नमक और काली मिर्च का पाउडर मिलाकर चुटकी भ लोगों को भूक न लगने की समस्या है, उनके लिए काली मिर्च बेहद फाइदेमंद हो सकती है, इसके लिए आप आदा चम्मच काली मिर्च और गुड का पाउडर मिलाए और इस्तमाल करें तनाव और डिप्रेशन से राहत काली मिर्च तनाव और डिप्रेशन में फाइदेमंद साबित हो सकती है, काली मिर्च में पैपरीन होता है, जो सेरोटोनिन दिमाग को सांत रखने वाला एक केमिकल है, उसके उत्पादन को बढ़ा देता है सेरोटोनिन तनाव और अफसाद को कम करने में सहायक होता है इसके अलावा यह मस्तिस्क में बीटा एंडोफिन को बढ़ाता है जो प्राकर्तिक दर्द निवारक और मूड को ठीक करने का काम करता है काली मिर्च एंटियोक्सिडेंट से भरपूर होती है जो ब्लड में सुगर के अस्तर को संतुलित करने में मदद करते है काली मिर्च हाइपर ग्लेस्मिया को नियंत्रित करती है जिससे मदुमे के उक्चार में साहेता मिलती है जोडो का दर्द काली मिर्च खाने के फायदे आपको जोडो के दर्द में भी हो सकते है अगर आपको जोडो के दर्द या अर्थराइटिस जैसी समस्या है तो काली मिर्च का सेवन आपके लिए फायतेमंद हो सकता है काली मिर्च में एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण होते हैं जो इस समस्या से रहत दिलाने में मदद करते हैं काली मिर्च एंटी ओक्सिडेंट से भर्पूर होती है जो आपके स्वास्थे के लिए लाबदायक होते हैं एंटी ओक्सिडेंट गुण सरीर में पैदा होने वाले फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करते हैं जिससे हमारी इम्म्यूनिटी बढ़ती है मस्तिस के लिए पायदे मंद काली मिर्च मस्तिस के स्वास्थे के लिए भी पायदे मंद है काली मिर्च में पैपरीन होता है जो सेरोटोनिन दिमाग को सांथ रखने वाला एक केमिकल है को तोड़ने वाले एंजाइम को रोकने में मदद करता है जिसके अलावा यह याद दास्त बढ़ाने में भी मदद करती है धुम्रपान छोड़ने में मदद करे सोच से पता चला है कि काली मिर्च धुम्रपान छोड़ने में मदद कर सकती है एक अध्यन के अनुसार अगर काली मिर्च की भाप ली जाए तो धुम्रपान की तलब को धीरे धीरे नियंत्रिक किया जा सकता है भले ही काली मिर्च के बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन इसके नुकसान भी देखने को मिलते हैं तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं काली मिर्च खाने के नुकसान के बारे में काली मिर्च के नुकसान काली मिर्च के अधिक सेवन से पेट में जलन हो सकती है काली मिर्च को आख के संपर्प में नाने दे इससे आखों में जलन हो सकती है जो लोग पेट में गैस समबंदी समस्या से परेसान है उन्हें काली मिर्च के सेवन से बचना चाहिए गर्मियों में काली मिर्च के अधिक सेवन से नाख से खून आने की समस्या हो सकती है तो दोस्तो अपने इस वीडियो में आज हमने काली मिर्च के फायदे बताने की कोसिस की है यह मिर्च इतनी गुनकारी है कि काली मिर्च के ओस्दिय गुन आयरुवेद में काफी परचलित है हम उम्मीद करते हैं कि आपको हम काली मिर्च खाने के फायदे समझा पाए होंगे और आप सही तरीके से काली मिर्च का उप्योग कर सकेंगे तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? उम्मीद है आपको हमारी मैनत पसंद आई होगी कमेंट सेक्षन में जाकर हमें जरूर बताए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपके कुछ सुजाव है तो वो भी हमें बता सकते हैं और हाँ अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें हमें आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है धन्यवाद अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ पहला आइकोन को दवाना मत भूलना